Guys welcome to our channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे आपकी प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो आज का video Rajasthan high court group D exam के ऊपर है। छोटा सा वीडियो है बट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को दब के सपोर्ट कीजिएगा अगर आपको हेल्पफुल लगता है तो। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सबको ही पता है कि Rajasthan high court group D का जो एग्ज़ाम है ये वैकेंसी 2019 की है। इसके बाद में आपके एलडीसी का एग्ज़ाम हुआ, कैंसिल हुआ, फिर से हुआ, अब ये अबाउट टू फिनिश है पूरा प्रोसेस, ठीक है। बट ये जो एग्ज़ाम है आपका, इसका अभी कोई भी अपडेट नहीं आ रहा है। राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से कोई एग्ज़ाम, कोई अपडेट नहीं है इसका। बाय डिफ़ॉल्ट देखा जाए तो ये एग्ज़ाम जो था वो राजस्थान हाई कोर्ट को ही कराना था, ठीक है। टाइम इतना हो गया है। लास्ट टाइम, थोड़ा टाइम पहले ये र्यूमर चल रही थी, र्यूमर नहीं थी, इन्फॉर्मेशन ही थी कि भाई मीटिंग हुई थी कि नंबर ऑफ़ फॉर्म्स काफ़ी ज़्यादा है, तो इतने बल्क लेवल पर एग्ज़ाम राजस्थान हाई कोर्ट नहीं करा सकता है। तो मीटिंग में ये डिसाइड हुआ था कि कोई एजेंसी के थ्रू इसको करवाया जाएगा। वो आप सबको पता है, वो एजेंसी आपकी R S M S S P या फिर आर एस एस बी जिसको बोलते हैं, अधीनस्थ बोर्ड करवाएगा, ठीक है। ये उस टाइम पे मीटिंग के थ्रू ये कंक्लूज़न निकला था। अब उसके बाद भी एग्ज़ाम डेट को लेके कोई अपडेट नहीं आई है, ठीक है। तो अभी भी स्टिल कोई अपडेट नहीं राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से। कुछ ऐसा कहते हैं स्टूडेंट्स कमेंट में, कमेंट सेक्शन में आप देखिएगा अभी कि है ना, ये तो दो साल पहले ही कैंसिल हो गई है ये भर्ती और इसका कोई एग्ज़ाम नहीं होने वाला। वो कैंसिलेशन बता रहे हैं इसका कि ये भर्ती आपकी कैंसिल हो चुकी है। तो आपके पास एक ही सोल्यूशन है इस चीज़ का, राजस्थान हाई कोर्ट में आप कांटेक्ट करें, वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अदरवाइज़ अधीनस्थ बोर्ड में भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कांटेक्ट कैसे करेंगे? नंबर होता है, कॉन्टैक्ट नंबर है, लैंडलाइन नंबर रहता है, पर मोस्टली बिजी आते हैं। तो आप अगर वैसा नहीं पॉसिबल हो रहा है आप मेल कर दीजिए। मेल एक फॉर्मल तरीका है, बहुत सही तरीका है। इसके अलावा आपके पास सोशल हैंडल है, जैसे कि अधीनस्थ बोर्ड के जो हमारे अध्यक्ष हैं आलोक राज जी, वो तो डायरेक्टली इंटरेक्ट करते हैं ट्वीट के थ्रू आप लोगों को, एक्स हैंडल पे, मतलब ट्विटर पे आप लोग की क्वेरीज का रिवर्ट भी करते हैं। सारे कई स्टूडेंट्स उनसे क्वेश्चंस भी करते हैं, तो आप ये क्वेश्चन वहाँ से कर सकते हैं। जब हमें हाई कोर्ट की तरफ से अगर कोई भी सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं मिल रहा है तो आप अधीनस्थ बोर्ड से पता करेंगे। दो ऑप्शंस हैं और ऐसा कुछ भी नहीं कि आपको गुमराह करते रहेंगे। अगर भर्ती कैंसिल हो रही है, मान लेते हैं कोई चांस कि भर्ती कैंसिल हो रही है, होगी या फिर हो चुकी है, तो वो इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलेगी, ठीक है। क्योंकि आप लोगों का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसा तो है नहीं कि एक ही एग्ज़ाम बचा है ग्रुप डी, या फिर हमारे अंदर एबिलिटी नहीं कि हम और कोई एग्ज़ाम दे सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। कोई भी ऑप्शन लास्ट नहीं होता है कभी भी। तो आपको एग्ज़ाम डेट वगैरह को लेके या भर्ती है नहीं है, होगा एग्ज़ाम नहीं होगा, क्या है प्रोसेस, उसके लिए आप ग्रुप डी के लिए आप राजस्थान High Court में बात कर सकते हैं या फिर अधीनस्थ बोर्ड पे बात कर सकते हैं। बहुत सिंपल तरीका है, आप कॉल कर लीजिए, आप मेल कर दीजिए, या फिर ये भी नहीं पॉसिबल तो आप तो आपके पास एड्रेस है, ठीक है, पोस्टल एड्रेस है, आप अपना जो भी हम मेल करते हैं वही आप अपना लेटर या जो भी आपको एप्लीकेशन राइट करनी है वहाँ पे पोस्ट कर दीजिए, that's it, ठीक है। रिवर्ट मिलता है, सीबीएसई बोर्ड जब रिवर्ट कर सकता है तो फिर ये तो करेगा ही, ठीक है। तो आप इनिशिएटिव सबको लेना पड़ेगा, इसमें वीडियोस देख के यूट्यूब पे उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, सिर्फ टाइम वेस्ट होगा। आप लोग ये क्लियर कीजिए, एग्ज़ाम होगा नहीं होगा, उसके बाद में अपनी और किसी एग्ज़ाम या फिर अगर ये होता है तो आपको भी क्लियर रहेगा कि भाई कब एग्ज़ाम होना है, तो उस हिसाब से अपनी आगे की प्लानिंग कर सकते हैं। प्लान बी अपना ऑलवेज होना चाहिए, एक ही प्लान पे नहीं रह सकते हम, ठीक है। एंड अगर कोई भी स्टूडेंट ऐसा है जिसके साथ में ये ऑप्शन ही ठीक है एग्ज़ाम हो जाएगा तो हम दे देंगे, तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वेल एंड गुड है। आप प्रिपरेशन करते जाइए, इसका सिलेबस आपको पता है, आप कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने लगेंगे राजस्थान में तो ये सिलेबस तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट कंप्लीट होगा। सो इसमें नेगेटिव होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए आप लोग बिल्कुल, और आपको इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी बिल्कुल ऑथेंटिक, वो ये दो सोर्सेज हैं, अपने अपने हिसाब से आप लोग पता कर लीजिए, किसी पर डिपेंडेंसी मत रखिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.